जिन्दगी में दोखा मिले तो उदास मत हुआ करो बल्कि शुक्र मनाओ कि किसी दोगले इनसान से पीछा छुटा शत्रंच के शौकीन नहीं थे इसी लिए दोखा खा गए वो चाल पर चाल चल रहे थे और हम रिष्टे निभाते रहे गए अच्छा लगता है मुझे उन लोगों से बाते करना जो मेरे कुछ भी नहीं लगते पर फिर भी मेरे बहुत कुछ हैं कम से कम वो अपना बनने का ढोंग तो नहीं करते लोग बेताब थे मिलने को मंदर के पुजारी से हम दुआ लेकर आ गए बाहर बैठे बिखारी से माना की औरों के मुकाबले कुछ जादा नहीं पाया मैंने पर खुद गिरता संभलता रहा किसी को गिराया नहीं मैंने वही करो जो अच्छा लगे ये जिन्दगी आप की है किसी के पाप की नहीं भरोसा करना हमारी बड़ी गलती थी और भरोसा तोड़ना तुमारी गलती दुनिया कदमों में अच्छी लगती है और परिवार अपनी साथ में अच्छा लगता है भेतर को चीन कर खुदा भेतरीन देता है ये मैंने तुझ से मिलने के बाद जाना है किसी में कोई कमी दिखाई दे तो उसे समझाओ और अगर हर किसी में कमी दिखाई दे कि आपको पाने वाले को नाज हो और भूने वाले को अफसोस हो कर्मों की चपेट से कोई नहीं बचा है जिसने जैसा करा है उसने वैसा भरा है जब कोई आपको भड़काने का प्रयास करे तब मौन रहने का आनंधी कुछ और होता है जिन्दगी में अगर कुछ बढ़ा करना है तो हार का डर वो छोड़ना ही पड़ेगा बहाने उन लोगों के लिए होते हैं जिनके पास सफल होने की कोई वजह नहीं होती एक हल्की सी परवा रिष्टे बर करार रखती है ये जो तुम बुरे वक्त में हाथ छोड़ देते हो जब मेरा अच्छा वक्त आए तो मुझसे रिष्टे मत बनाना होने वाले खुद ही हो जाते हैं अपने किसी को कहकर अपना बनाया नहीं चाहता सरफ इज़त करने का नहीं वो तारने का भी हुनर रखते हैं हम हर शक्त की उधासे का मसला इश्ग नहीं होता जिंदगी और परिवार की उल्ज़ने भी इनसान को उधास होने पर मजबूर कर देती हैं तेरे बाद नजर नहीं आती मुझे कोई मंजल किसी और का होना मेरे बस की बाद नहीं तुम्हें महुपत कहा थी, तुम्हें तु सरफ आदत की, महुपत होती, तो हमारा पल भका बिछरना भी तुम्हें सुकून से जीने नहीं देता, किस्मत सब को मौका देती हैं, पर हर कोई बादशाह नहीं होता, एक रिष्टा ऐसा भी होना चाहिए, जिसे हम अपना हर दु देज चलता है, कभी किसी का इंतिजार करके देखो, पता चल जाएगा, कि वक्त कितना धीरे चलता है, जिन्दगी हमारी यू सितम हो गई, कुशी न जाने कहां दफन हो गई, लिखी खुदाने महापत सकती तक्दीर में, जब हमारी बारी आई, तो स्याही खतम हो गई, हम लोग आपकी नकल करने लगें, तो समझ लेना कि आप जीवन में सफल हो रहे हैं, ये तो अपनी अपनी किसमत है जनाब, किसी को चाने वाले मिलते हैं, तो किसी को भाव खाने वाले मिलते हैं, हम तो हसते हैं दूसरों को हसाने के लिए, वरना जख्म तो इतने हैं, ठीक से रोया भी नहीं जाता लोग गरते हैं तलाश खुबसूरत चहरे की अगर खुबसूरत दिल धूनते तो कभी दोखा नहीं मिलता दुन्या में सबसे तेज रफ़तार दुआओं की होती है जुबां तक पहुचने से पहले ये रफ तक पहुच जाती है वक्त कप्यारम दिखाए हम नहीं जानते परना जिस राम को रात को राज्य मिलने वाला था उसे सुभे बनवास न मिलता आप कितने भी अच्छे इंसान क्यों न हो आप हमेशा किसी ने किसी की कहानी में बुरे जरूर होते हैं जिसकी कोई गैरंटी नहीं है उसका नाम जिन्दगी है और जिसकी फुल गैरंटी है उसका नाम मौत है दूसरों पर निर्भर रहने वाले लोग कभी खुश नहीं रह पाते हैं इसलिए इस लायत बनिये कि अपनी जरूरतों और इच्छाओं को आप खुद पूरा कर सको किसी को अपना इतना भी वक्त मत दो कि वो वक्त आने पर आपकी अहमियत ही भूल जाए जो तुम्हें समझता हो और वक्त आने पर समझाता भी हो उससे भेटर हमसफर और कोई नहीं हो सकता है जो इंसान नियम बना कर आज का काम आज करेगा देखना लोगों से गरों महसूस करते हैं अक्सर लोग महान बनने के चक्कर में इंसान बनना ही भूल जाते हैं जिन्दगी तभा करने वाले शब्द कल से करूंगा पैसो की किमत तभी पता चलती है जब उसे खुद कमाना पड़ता है जूट कहते हैं वो लोग कि हम सब मिट्टी के बने हैं मैं ऐसे कई अपनों से वाकिफ हूँ जो पक्थर के बने हैं इंसान के चहरे पर कभी मत जाना जनाब चहरे से बड़ा नकाब और कोई नहीं हो सकता सलाह सब की सुनो पर करो वो जिसके लिए आपका साहस और आपका विवेग समर्थन करे किसमत पे ही नहीं बलकि कड़ी महनत पे भरुसा करो देखना एक दिन जरूर सफल हो जाओगे संभव और असंभव के बीच की दूरी व्यक्ति की सोच और कर्म पर निर्भर करती है जिसकी फितरत हमेशा बदलने की हो वो कभी किसी का नहीं हो सकता चाहे वो समय हो या इनसान हो अकेले बैठ कर रोना भी मौट से कम नहीं जहां पर सवाल भी अपने होते हैं और जवाब भी अपने ही होते हैं दर्द की भी एक अपनी ही अदा है वो भी सहने वालों पर ही फिदा है चाहे कितना भी हस लो खेल लो दुनिया के मेले में लेकिन जो दिल में बसा हो वही याद आता है अकेले में उससे थोड़ी वफा कीजिए जो आपको दर्द दे उसे दफा कीजिए सच को सच और जूट को जूट बोलने का अगम रखता हूँ तभी तो दुस्मन जादा और दोस्त कम रखता हूँ इनसान नहीं बोलता उसके दिन बोलते हैं जब दिन नहीं बोलते तो इनसान लाख बोले लेकिन उसकी कोई नहीं सुनता अक्सर जखमों वही लोग दे कर जाते हैं जो शुरुआत में बड़े प्यार से पेश आते हैं अब मत खोलना मेरी जिन्दगी की पुरानी किताबों को हम जो थे वो रहे नहीं और जो हैं वो किसी को पता नहीं जल्द बाजी में किया गया विश्वास और महनत के बिना लगाई गई आस इन दोनों का परिणाम दोखा ही होता है अगर जिन्दगी में कभी ऐसा हो कि कोई तुम्हारे नाम की गलत अफवा उड़ा दे तो उस अफवा की परवा मत करो क्योंकि अफवाओं के धुएं वहीं से उड़ते हैं जहां तुम्हारे नाम की आग लगी हो